मुंबई भारत की आर्थिक राजधानी और जीवन रेखा प्रति दिन विस्तार और प्रगति की ओर अग्रिसर इस वृद्धी में सहायता के लिए डबल इंजन सरकार द्वारा लगतार प्रयास किये जा रहे हैं ताकि यात्रा के समय और यात्रा की भीड को कम करने वाली अध प्रधान मंत्री जी ने MMRDA के मुंबई मेट्रों का उधगाटन किया उसके बाद बहुत कम समय में डबल इंजन सरकार के माध्यम से मुंबई के लोगों के लिए माननी प्रधान मंत्री जी के करकमलो द्वारा दो और महत्वपून परियोजनाओं का उधगाटन किया जा र तीन सो करोड की लागत से बनाया गया है। इस Elevated Corridor के निर्मान से पहले, कुर्ला और M-TNL Junction ट्रेफिक से भरे हुए थे। लोगों को रोजाना ट्रेफिक जांग और यात्रा में भारी देरी के कारण कठिनाईयों का सामना करना पड़ता था। उपनगरों में East-West Connectivity भी एक समस्या थी। ये कॉरिडोर SCLR डबल डेकर रेल ओवर ब्रिज का पूरक है और इसे Western Express Highway से जोडता है। ये पहले इस कॉरिडोर के बिना संभव नहीं था। इस कॉरिडोर के उपयोग से Western Express Highway से Eastern Express Highway जाने वाले लोगों के समय में 20 मिनिट की बचत होगी। MTNL जंक्षन से LBS Flyover जाने वाले लोगों के समय के 10 मिनिट बचेंगे और ये MTNL जंक्षन पर भी भीड को कम करके आवागमन आसान करेगा। BKC का वैपारिक जिला इन कोरिडोर्स के माध्यम से जुड़ा हुआ है जिससे वैवसायों को बढ़ावा मिलता है। छात्र समुदाय और दैने क्यात्रियों के समय की बचत होगी जिसका उत्पादक रूप से उपयोग किया जा सकता है। उपनगरों में यातायाद को आसान बनाने के लिए माननिय प्रधान मंत्री जी द्वारा उदगाटन की जा रही अन्य महत्वपून मुख्य सड़क मालाड में कुरार विलेज सब्वे है। कुरार में Western Express Highway के दोनों ओर के लोगों हो, दूसकी ओर पहुँचने के लिए Western Express Highway पर पुछ दूरी तै करनी पड़ती थी। कुरार अंडर पास इस ट्रैफिक को Western Express Highway से दूर ले जाएगा और आवा गमन को आसान करेगा। 40 मीटर लंबाई और 30 मीटर चोड़ाई के साथ इस सब्वे में 7.5 मीटर चोड़ा कैरिजवे सड़क और दोनों तरफ 2.25 मीटर चोड़ा फुटपाद भी शामिल है। ये दो नई परियोजनाएं कुरार सब्वे और SCLR Elevated Corridor दबल इंगन सरकार द्वारा हर मुंबाई करके यातायात अनुभव को सुखत बनाने के निरंतरवादे के अच्छे उधारन है। बेहतर, तेज और वेल कनेक्टिड मुंबाई। MMRDA मुंबाई की सेवा में हमेशा।